नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बहुत सारे फ्रेंड्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि ESIC का 42 डेज यानी कि बयालीस दिन के बाद क्या हम कंट्रीब्यूशन सबमिट नहीं कर सकते? अगर नहीं कर सकते तो उसका क्या प्रोसीजर है अगर हम सबमिट नहीं कर पाए हैं? कि जो 42 डेज यानी कि जो बयालीस दिन का टाइम पीरियड है, ये हर मंथ का नहीं है टाइम पीरियड। ये जो HALF YEARLY RETURN होती है इसकी, यानी कि ESIC ने अपने कंट्रीब्यूशन रिटर्न को टू पार्ट में, यानी कि दो भागों में बांटा हुआ है, अप्रैल टू सितंबर और October टू मार्च। यानी कि जो अप्रैल टू सितंबर का रिटर्न पीरियड खत्म हो जाता है, यानी कि अप्रैल टू सितंबर यानी कि सितंबर का उसका रिटर्न पीरियड खत्म हो जाता है, तो सितंबर के मंथ के 42 डेज यानी उसके उसके बयालीस दिन के बाद आपने अगर लास्ट के उन्हीं जो रिटर्न यानी कि जिस रिटर्न का टाइम पीरियड अभी समाप्त हुआ है उस पूरे लास्ट के सिक्स मंथ की यानी पूरे छः महीने की रिटर्न आप उसके बयालीस दिन तक कर सकते हैं। अगर आपको सप्लीमेंट्री करना है किसी का तो सप्लीमेंट्री भी कर सकते हैं। अगर आपकी आपने फुल मंथ यानी कि मंथली कंट्रीब्यूशन आपका पेंडिंग है तो वह भी आप कर सकते हैं। ESIC ने रिटर्न को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, यानी कि अप्रैल टू सितंबर और October टू मार्च। आप अप्रैल टू सितंबर का जो रिटर्न पीरियड है, अगर आपकी जो सितंबर का जो रिटर्न पीरियड का समाप्त हुआ मंथ, तो उसके बाद आप यानी कि ग्यारह नवंबर तक उसकी रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। और अगर आप अप्रैल टू सितंबर के बाद October टू मार्च की बात करते हैं तो मार्च का जब टाइम पीरियड खत्म हो जाता है, यानी कि मार्च के मंथ के बाद आप बारह मई तक उसकी रिटर्न फिल कर सकते हैं। यानी कि जो आपका एक टाइम पीरियड होता है उसके 42 डेज तक आप लास्ट के सिक्स मंथ का कंट्रीब्यूशन सबमिट कर सकते हैं। अभी जो कोविड नाइन्टीन के कारण यानी कि कोरोना वायरस के कारण जो अभी लॉकडाउन चल रहा था, तो लॉकडाउन में का जो टाइम पीरियड था अप्रैल टू सितंबर का, ESIC ने इसको पंद्रह मई तक कर दिया था, यानी एक्सटेंड कर दिया था। उसके बाद पंद्रह मई के बाद ESI ने इसको एक जून से लेके छः जून तक भी किया था और अब दोबारा ESIC ने इसका टाइम पीरियड एक बार फिर बढ़ा दिया है। यानी कि जो October टू मार्च की रिटर्न है, अगर आपकी इस सिक्स मंथ की रिटर्न में अगर किसी भी मंथ का कंट्रीब्यूशन ड्यूज है, यानी कि आपका October, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, यानी इस मंथ में से आपका किसी का भी कंट्रीब्यूशन पेंडिंग है, जो ESIC ने इसकी डेट एक्सटेंड की हुई है, इनकी पंद्रह जुलाई तक आप इसको कर सकते हैं। पंद्रह जुलाई के बाद आप इस कंट्रीब्यूशन को नहीं कर सकते, यानी कि ESIC उस ऑप्शन को लॉक कर देगा। अभी आप जैसे अपनी ESIC की साइट पे यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे एक मैसेज आपके यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है, यानी कि मैसेज यहाँ पे रनिंग में चल रहा है। तो ये जो रिटर्न पीरियड है यहाँ पे उन्होंने दिखा हुआ है October दो हज़ार उन्नीस से लेके मार्च दो हज़ार बीस तक का आप कंट्रीब्यूशन है पंद्रह जुलाई तक फिल कर सकते हैं, यानी कि इस डेट को उन्होंने एक्सटेंड कर दिया है। मैं आपको एक बार कंट्रीब्यूशन रिटर्न ओपन करके, यानी कि जो रिटर्न का टाइम है वो ओपन करके दिखा देता हूँ। इसमें मैं यहाँ पे सितंबर या जुलाई दो हज़ार उन्नीस सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे ये उस कंट्रीब्यूशन को नहीं लेगा। जो इसका कंट्रीब्यूशन का रिटर्न पीरियड है आपको इस मंथ के अंदर यानी कि इस पीरियड के अंदर ही करना होगा। पीछे के आप यानी कि अप्रैल टू सितंबर का आप कभी भी अप्रैल का सितंबर में भी कर सकते हैं, अप्रैल का October में भी कर सकते हैं, यानी कि उसका जो टाइम पीरियड है।
उस रिटर्न पीरियड के आपके 42 डेज तक उन्होंने उसको परमिशन दी हुई है। इसका मैं एक बार और बता देता हूँ कि अगर आप कंट्रीब्यूशन मिस हो जाता है तो आप उसको कैसे सबमिट कर सकते हैं। यानी कि आपका जो कंट्रीब्यूशन है, आप एक रिटर्न पीरियड का कंट्रीब्यूशन सबमिट नहीं कर पाए हैं और आपकी जो ड्यू डेट थी वो समाप्त हो चुकी है। यानी कि अगर हम अभी October टू मार्च की हम बात करें, अगर हमारी ये ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं होती तो इसके लिए हम इसका कंट्रीब्यूशन हम कैसे सबमिट कर सकते थे। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने एसआरओ या आरओ, ESIC के रीजनल ऑफिस या सब रीजनल ऑफिस में आपको एक लेटर देना होगा। आपको उसमें एक रीजन मेंशन करना होगा कि आप ये कंट्रीब्यूशन किस कारण से सबमिट नहीं कर पाए। आपको अपना एक वैलिड रीजन अपनी कंपनी के लेटर पे लिख के एसआरओ या आरओ में, यानी कि जो आपका regional SRO, sub regional office और रीजनल ऑफिस है, आप उसमें सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद एसआरओ और आरओ उस पर एक्शन लेगा, वो अपने बैक एंड टीम से या जो भी उसकी IT cell है उससे परमिशन लेगा। उसके बाद आप उस कंट्रीब्यूशन को, को सबमिट कर सकते हैं। तो अभी भी आपके पास ऑप्शन है, अगर आपने October टू मार्च का कंट्रीब्यूशन सबमिट नहीं किया है तो आप 15 जुलाई तक इसका कंट्रीब्यूशन सबमिट कर दें, ताकि जो भी अगर आपका पेंडिंग है, ड्यूज है, यानी कि जो भी आपकी सप्लीमेंट्री है तो आप सप्लीमेंट्री भी कर सकते हैं। आपका 15 जुलाई के बाद आप ना तो सप्लीमेंट्री कर सकते, ना आप मंथली कंट्रीब्यूशन कर सकते। दोस्तों, जो अप्रैल टू सितंबर का जो रिटर्न टाइम है उसका आप कोई भी कंट्रीब्यूशन आप सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो आपके पास हमारी पहुंचती रहे। दोस्तों, अगर आपकी कोई क्वेरी तो आप हमें कमेंट्स में कर सकते हैं।